Okay, so welcome dear students in the next class. इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे dipole in a uniform external field. यहाँ पे यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड पहले से लगी हुई है, ठीक है, और यहाँ पर हम जो डायपोल कंसिडर कर रहे हैं उसके पास एक परमानेंट डायपोल है, dipole मोमेंट है, यानी कि फील्ड के प्रेजेंस होने या ना होने से उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, मतलब उसके अंदर एक परमानेंट सा dipole मोमेंट हमेशा के लिए रहेगा ही रहेगा, राइट। तो हम ऐसा consider a permanent dipole of dipole moment P, तो इसलिए हम परमानेंट डायपोल ले रहे हैं जिसके अंदर एक परमानेंट डायपोल हो। Is it clear? Now in a uniform external field E as shown in this figure, right side में जो बना रखा है आपके, है ना, and so by the permanent dipole we mean that P exist. P क्या है? Magnitude of this dipole. P exist irrespective of electric field E, जो कि और यूनिफॉर्मली पहले से लगा हुआ है, यानी कि ये जो dipole मोमेंट है ये ई की वजह से, electric field की वजह से नहीं इंड्यूस हो रहा है, पहले से ही था इसके पास, इसीलिए इसको परमानेंट डायपोल बोला गया। नाउ अब क्योंकि ये डायपोल है तो डायपोल तो इक्वल एंड अपोजिट चार्ज से और कुछ डिस्टेंस से सेपरेटेड होता है, तो माइनस क्यू है और प्लस क्यू है, तो देयर इज़ अ फोर्स, एक क्यू इंटू ई करके एक फोर्स लग रहा होगा आपका क्यू पे, क्यू चार्ज पे। ये क्यू ई कहाँ से आया? अरे फोर्स का फॉर्मूला आपको याद होगा ना, मतलब one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, यही था। अभी जब, अ, electric field का एक्सप्रेशन से आप जब कंपेयर करोगे तो आपको फोर्स का नया एक्सप्रेशन मिलेगा, that is charge into electric field. अगर किसी का फोर्स निकालना है तो उसकी electric field से मल्टीप्लाई कर दो, उस पर कितना फोर्स लग रहा है आ जाएगा, ठीक है। तो उस पर क्यू इंटू ई का फोर्स, इतने मैग्नीट्यूड का फोर्स लग रहा है। माइनस वाले पे देखेंगे तो माइनस के हिसाब से लगेगा। अच्छा, अब electric field नीचे से ऊपर की तरफ लग रही है, यानी कि मैं अगर ऐसे देखूँ तो हमारी जो electric field है वो इधर की तरफ से ऐसे, यानी कि पॉजिटिव इधर होगा, नेगेटिव उधर होगा। तो जो आपका पॉजिटिव वाला क्यू है उसको कैसा चार्ज फील होगा, उसको कैसा फोर्स फील होगा, वो उसको अट्रैक्शन ऊपर की तरफ फील होगा। तो देखो यहाँ पे प्लस क्यू पे ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है क्यू ई मैग्नीट्यूड का, है ना, क्योंकि electric field के मैग्नीट्यूड तो ई है। और माइनस क्यू पे कैसा लगेगा, minus Q will be attracted to positive तरफ, तो उस पर माइनस क्यू ई इस तरफ की तरफ एक्ट करेगा फोर्स। Is it clear? तो ये हमारा जो हो गया, ये तो फोर्स की हमने बात कर ली, ठीक है, किधर किधर लग रहा है। अच्छा, अभी इसको हटाते हैं और थोड़ा आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है? The net force on the dipole is zero. The net force on the dipole is zero means that since electric field E जो बाहर से लगा हुआ है वो आपका यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म का मतलब क्या है कि हर जगह सेम होगा, ठीक है, कहीं भी आप अगर कैलकुलेट करना चाहेंगे तो हर जगह, हर जगह से ही वो सेम सा आएगा। तो this means that कि वो electric field आपकी यूनिफॉर्म है, मतलब कहीं भी आप कोई भी पॉइंट कंसीडर कर लो उस यूनिफॉर्म electric field में उस पॉइंट पे अगर आप electric field calculate करोगे तो वो सेम आएगी। यही होता है हमारा uniform electric field, ठीक है। तो ये एक uniform electric field में रखा हुआ है। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि इस पे ये जो आपका dipole है, इस पे जो नेट आपका चार्ज है ना, सॉरी नेट फोर्स है ना जो, वो ज़ीरो लग रहा है। क्यों? क्योंकि भाई एक ऊपर की तरफ लग रहा है, एक नीचे की तरफ लग रहा है। तो अगर आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ तो उतने ही मैग्नीट्यूड का फोर्स ऊपर लग रहा है, क्योंकि uniform electric field है तो उतने ही मैग्नीट्यूड का फोर्स ऊपर की तरफ लग रहा है, उतने ही मैग्नीट्यूड का नीचे की तरफ लग रहा है। तो नेट फोर्स अगर फ्री बॉडी डायग्राम के अकॉर्डिंग हम देखें तो ज़ीरो हो जा रहा है। लेकिन अब नेट फोर्स तो भाई ज़ीरो हो गया, लेकिन अब क्या ये नेट फोर्स ज़ीरो होने का मतलब वो इक्विलिब्रियम में आ जाता है कोई भी सिस्टम, जैसा कि हमने पहले पढ़ा था। भाई अगर यहाँ पे एक कोई पॉइंट है, फ्री बॉडी डायग्राम बना, ऊपर की तरफ क्यू ई लग रहा है, है ना, नीचे की तरफ भी क्यू ई लग रहा है, तो ये दोनों मिला करके क्या हो गया, Q E plus minus Q E, ये तो ज़ीरो हो जाएगा ना, कैंसिल आउट कर देंगे एक दूसरे को। लेकिन ये तो हम फ्री बॉडी डायग्राम से जान सकते हैं। फ्री बॉडी डायग्राम यानी एक पॉइंट पे कितने फोर्सेज ऐड कर रहे हैं, हम सारे फोर्स को बना लेते हैं और फिर उसको कैलकुलेट करते हैं उस तरीके से, कहाँ किधर की तरफ नेट फोर्स लगेगा, किधर तरफ झुकाव ज़्यादा होगा, किधर की तरफ फोर्स ज़्यादा लगेगा, रिजल्टेंट फोर्स किधर लगेगा, तो नेट फोर्स वही चीज़ है ना। यहाँ पे तो लेकिन अब एक पॉइंट की बात तो है नहीं, ये तो कुछ डिस्टेंस से सेपरेटेड है dipole, है कि नहीं है। तो अब ये जो डिस्टेंस से सेपरेटेड है, अगर एक फोर्स इधर की तरफ लग रहा है ऊपर ऐसे और एक इधर की तरफ लग रहा है, तो ये इस तरीके से रोटेशन शो नहीं कर देगा ऐसा, है ना, इस तरीके से रोटेट करने लगेगा, इस तरीके से, है ना, ये आपका एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करने लग जाएगा अगर ये सिचुएशन है तो। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर रोटेट करने लग जाता है तो यही यहाँ पे टॉर्क, टॉर्क का कॉन्सेप्ट आ जाता है, ठीक है। फोर्स और टॉर्क दोनों ही क्या हैं, सेम चीज़ होते हैं, लेकिन जो टॉर्क होता है वो रोटेशन के केस में आ जाता है। टॉर्क की वजह से रोटेशन होता है। आप जो दरवाज़ा खोलते हो ना, एक्चुअली में वो टॉर्क लगाते हो। कोई भी डोर अगर आप क्लोज़ करो या खोलते हो तो आप क्या लगाते हो, टॉर्क लगाते हो। That is the application of torque. आप टॉर्क लगाते हो, आपको पता भी नहीं लगता, आप दरवाज़ा बचपन से खोलते आए हो, लेकिन उस दरवाजे में जो आप एक्चुअली में आप कहते हो ना फोर्स लगा रहा हूँ मैं, लेकिन वो फोर्स आप किसी एक एंगल पे लगाते हो, तो that is आप टॉर्क अप्लाई करते हो उस पर, तभी वो दरवाज़ा खुल जाता है ना। अब ये टॉर्क क्या होता है, बेसिकली टॉर्क जो है यहाँ पे देखो कपल ऑफ फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं ना, दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं, उसको कपल बन जाते हैं। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, however the charges are separated so that the force acts at different points, तो रिजल्टिंग इन अब डिफरेंट पॉइंट पे फोर्स लगने की वजह से इसमें टॉर्क आ जाता है, ठीक है। तो when net force is zero, the torque, जिसको कि कपल भी बोलते हैं, is the torque is independent of the origin, मतलब वो इंडिपेंडेंट है ओरिजिन से, ठीक है।
इट्स मैग्नीट्यूड, ये जो टॉर्क का मैग्नीट्यूड होता है, it is equal to the magnitude of the each force, मतलब ईच फोर्स का magnitude multiply by the arm of the couple. अच्छा, आर्म ऑफ द कपल क्या होता है? Arm of the torque, it is the perpendicular distance between the two anti parallel forces. यहाँ पे एंटी पैरेलल फोर्सेस कौन से हैं? एक तो आपका क्यू ई हो गया, एक तो, तो आपका ये वाला फोर्स हो गया और एक आपका ये हो गया, दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल है ना। देखो एंटी पैरेलल का मतलब क्या, पैरेलल तो है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, तो that is known as anti parallel. दोनों के बीच का एंगल 180 डिग्री। नौ इतनी चीज़ें तो हमें क्लियर हो गई। तो उसका मैग्नीट्यूड, अब फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या है, क्यू इंटू ई, जो कि यहाँ से हमने देखा, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस, अब ये कैसे निकलेगा भाई? चलो अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊँ, थोड़ा सा और टिल्ट करके बनाता हूँ। यहाँ मैं माइनस क्यू बनाता हूँ और यहाँ पे कहीं मैं प्लस क्यू बना रहा हूँ। इस तरीके से मान लो हमारा डायपोल रखा हुआ है। ये पूरी लेंथ आपकी कितनी है बेटा, टू ए है, टू ए। अच्छा, अब मान लो ये एक थीटा एंगल यहाँ पे बना रहा है, ठीक है, ये एंगल थीटा बना रहा है, तो यहाँ पे भी अगर हम एक लाइन खींचे तो ये भी एंगल तो थीटा ही होगा। देखो यहाँ पे जो सिचुएशन है वही मैं यहाँ बना रहा हूँ, ठीक, थोड़ा क्लियर दिखेगा यहाँ से। अच्छा, अब, अब यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस कह रहा है ना दो एंटी पैरेलल फोर्स के बीच में, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो आपकी ये वाली डिस्टेंस हो गई यहाँ से लेके यहाँ तक, this will be the perpendicular distance. भाई दो एंटी पैरेलल फोर्स के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो यही हो गया, ठीक है। अच्छा, अभी ये वाली डिस्टेंस आप कैसे निकालोगे? देखो ये एक ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है ना, एक ये पॉइंट ले लो, एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट, ये एक ट्रायंगल मान लो ए बी और सी, ये एक हम ट्रायंगल ले लेते हैं बेटा। तो ट्रायंगल में अगर आप साइन थीटा लगा दो, ठीक है, साइन थीटा लगा दो, साइन थीटा क्यों लगाया? क्योंकि हमको ये वाली लेंथ चाहिए थी, और साइन थीटा में परपेंडिकुलर इज द थीटा के सामने वाली लेंथ, तो हमें ये वाली लेंथ मिल जाएगी। तो ये वाली लेंथ मान लो बी सी, ये जो कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो उसको हम बी सी परपेंडिकुलर लिख लेते हैं, अपॉन में आ जाएगा हाइपोटेन्यूज यानी कि टू ए। अच्छा, तब B C will be equal to two A को इधर ले जाओ, तो ये बन जाएगा two A sine theta is equal to B C. तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस थी, जो जो परपेंडिकुलर हमको क्यू ई इंटू आपका मतलब फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो हमको करना था, आर्म ऑफ द कपल, यही है आपका आर्म ऑफ द कपल यहाँ पे, that is the perpendicular distance two A into sine theta. इतनी बात क्लियर होगी, टू ए साइन थीटा कहाँ से आया? तो यहाँ पे ये डायरेक्टली आप इसमें क्या कर सकते हो, टू ए साइन थीटा को लगा दोगे। अच्छा, Q E is the magnitude of the force और फोर्स मल्टीप्लाई बाय परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो कि टू ए साइन थीटा आपने निकाला। तो बेटा ये क्या हो गया आपका, ये हो गया ऐसा कुछ एक्सप्रेशन आपका ऐसा बन जाएगा ना कि फिर जो टॉर्क होगा, टॉर्क को हम टाउ से डिनोट करते हैं, टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा that will be Q into E और multiply by two A sine का थीटा जो अभी हमने निकाला, ठीक है, टू ए साइन का थीटा। अच्छा, थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं इसको, तो टॉर्क इज इक्वल टू ये हो जाएगा भाई टू और ए और क्यू इधर ले लो और ई इधर ले जाओ, साइन थीटा, ठीक, इतना लिखे रहना। अच्छा, टू ए क्यू को देख के कुछ याद आ रहा है क्या भाई? This is the magnitude of the dipole, ये पी का मैग्नीट्यूड होता है, dipole को पी से डिनोट करते हैं ना, पी का मैग्नीट्यूड होता है two into Q into A या फिर क्यू इंटू टू ए, मतलब कि आपका magnitude of one charge and the distance जिसमें कि वो dipole separated है दूसरे चार्ज से, तो वो होता है मैग्नीट्यूड ऑफ dipole। तो इसके जगह आप पी भी लिख सकते हो, ठीक है। तो आपका एक्सप्रेशन यहाँ पे टॉर्क का कैसे चेंज हो जाएगा, ये टू इंटू ए क्यू को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं P, magnitude of P into E sine theta. अभी ये सब मैग्नीट्यूड लिखा हुआ है, अभी इसको वेक्टर फॉर्म में चेंज करना है तो क्या लिखेंगे इसको हम, आ, मतलब ये मल्टीप्लाई है बेटा, क्रॉस मत समझना इसको। अब जब इसको हमको वेक्टर फॉर्म में चेंज करना होगा ना, तो इसको वेक्टर फॉर्म में मैं चेंज करता हूँ। चलो वेक्टर फॉर्म में मैं चेंज करूँगा ना तो वेक्टर फॉर्म इस तरीके से हो जाएगा, इसका लिख सकते हैं हम, ये लिख सकते हो आप torque T is equal to, अच्छा पी है उसका वेक्टर लिख लो और ई है उसको वेक्टर लिख लो। अच्छा साइन थीटा बन जाता है क्रॉस, मैंने बताया था ना साइन थीटा मैग्नीट्यूड के फॉर्म में साइन थीटा लिखते हैं, लेकिन अगर उनको वेक्टर फॉर्म में चेंज करना है तो साइन थीटा बिकम्स टॉर्क, और theta should be the angle between P and E. Obvious बात है पी और ई के बीच का ही एंगल है थीटा, है ना। देखो यहाँ पे बन रहा है, ई ऊपर की तरफ था, पी इधर की तरफ था, देखो दोनों के बीच का एंगल ही है वो थीटा, ठीक। तो यहाँ पे एक क्रॉस आ जाता है, साइन थीटा हट जाता है और क्रॉस आ जाता है, तो ये वेक्टर फॉर्म है टॉर्क का। टॉर्क भी एक वेक्टर क्वांटिटी है बेटा। तो ये दो एक्सप्रेशन, ये इसका स्केलर फॉर्म है और वो उसका वेक्टर फॉर्म है। Is it clear? अच्छा ये बात तो बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गई होगी आप लोगों को। अभी थोड़ा सा और इसको देखते हैं, अम, चलो इसको हटाते हैं, आगे बढ़ते हैं। और क्या कह रहा है इधर, तो ये आपका डेरिवेशन था टॉर्क जब किसी भी एक dipole पे लगता है, जब उसको हम एक एक्सटर्नल यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में रखते हैं, ठीक है। अगर एक्सटर्न अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा तो क्या होगा, तब भाई आपका नेट फोर्स ज़ीरो भी तो नहीं होगा, ये भी तो सोचो भाई, तब तो अलग अलग फोर्स अलग अलग पॉइंट पे लगेगा ना, अगर यूनिफॉर्म ना हुआ तो। ये तो यूनिफॉर्मिटी है, इसी वजह से ऐसा चीज़ें हो रही हैं। ओके एक सेकेंड, इसको हटाते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा रीड करते हैं और, और देखते हैं कहाँ तक जाती है। तो its direction is normal to the plane of a paper. अरे भाई मैंने क्या बताया था, कोई भी अगर वेक्टर का हमको क्रॉस प्रोडक्ट है उसका डायरेक्शन निकालना है, तो जैसे पी क्रॉस ई है, पी क्रॉस ई का डायरेक्शन निकालना है, तो पी क्रॉस ई यानी कि अपने राइट हैंड को आप पी की तरफ पहले फिंगर्स को, राइट हैंड की फिंगर्स को सारी पी की तरफ पॉइंट करो बिल्कुल खड़ी करके, फिर पी से लेकर के अपनी फिंगर्स को कर्ल करते हुए ई की डायरेक्शन की तरफ ले आओ। तो इस तरीके से आप अपने फिंगर्स को फोल्ड करोगे, ठीक है। तो आपकी थंब जो है वो डायरेक्शन ऑफ टॉर्क दिखा रहा होगा। मैंने बताया था ना वेक्टर की यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ही बताया था मैंने how to आ, मतलब see the direction of vector जो भी है, अगर क्रॉस प्रोडक्ट की हम बात करते हैं तो राइट हैंड रूल लगा लेते हैं वहाँ पे, स्क्रू रूल या फिर राइट हैंड थंब रूल उसको बोलते हैं, तो वहाँ से आपको उसकी डायरेक्शन का अंदाज़ा मिल जाता है। Now this torque will tend to align the dipole with the field E, ठीक है। When P is aligned with E the torque is zero. अगर पी ई के साथ अलाइन हो जाएगा बिल्कुल ही तो टॉर्क आपका ज़ीरो हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो देखो भाई सीधी सी बात है, क्रॉस है ना, मतलब साइन थीटा। अब आपका टॉर्क ज़ीरो कब होगा? जब थीटा की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, मतलब बिल्कुल अलाइन हो जाएगा electric field और डायपोल की डायरेक्शन, ठीक है, ज़ीरो डिग्री का एंगल बनेगा, तो साइन ज़ीरो is zero और साइन नाइन्टी is one. Maximum कब होगा? जब आपका बिल्कुल साइन मतलब थीटा की वैल्यू 90 होगी। तो मैथमेटिकली बता सकते हैं कब चीज़ें मैक्सिमम होंगी, कब चीज़ें मिनिमम होंगी। तो यहाँ से ये चीज़ें तो हमें क्लियर ही हो गई हैं। अब हमें जो देखना है बेटा, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और, ठीक है। What happens if the field is not uniform? तो मैंने पहले बताया अगर फील्ड यूनिफॉर्म नहीं होगा तो नेट फोर्स आपका ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है। In addition there will be in general be a torque on the system as before. The situation when P is parallel to E or anti-parallel to E, in either case the net torque is zero, but there is a net force on the dipole if E is not uniform. तो टॉर्क उस केस में तो ज़ीरो हो सकता है, लेकिन आपका जो नेट फोर्स है वो तो ज़ीरो नहीं होगा। Is it clear? Now figure 1.23 आपको दिख रहा होगा, फिगर 1.23 ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, खुद ही एक्सप्लेन कर रहा है चीज़ों को। क्या है? It is easily seen that when P is parallel to E, जब आपका P is parallel to E तो dipole has a net force in the net force in the direction of increasing field, but when P is anti parallel to E then the net force on the dipole is in the direction of decreasing field. In general the force depend on the orientation of the P, मतलब ओरिएंटेशन ऑफ dipole, dipole किस तरीके से रखा गया है एक्सटर्नल electric field में, वो फोर्स उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। ये चीज़ को याद रखना, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन में पूछ सकता है ये चीज़। This brings us to a common observation in frictional electricity. जैसे कि आपका मतलब ये सिंपल एक चीज़ है, इसमें भी आप थोड़ा सा रिलेट कर सकते हो कि अगर a comb run through a dry hair attracts a piece of paper. भाई अगर आप कोम को अपने बालों में, ड्राई बाल में आप जब कोम करते हो अपने बालों को, तो अगर फिर बिट्स ऑफ पेपर के पास ले जाओगे तो वो अट्रैक्ट करता है उसको। हमें ये तो पता है कि कोम में चार्ज जो आता है वो कैसे आता है, फ्रिक्शन की वजह से आ रहा है, और कैसे आ रहा है, इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफ़र के वजह से ही आ रहा है, ठीक है। तो उस पर जो भी फोर्स आ रहा है, ठीक है, अट्रैक्टिव फोर्स आ रहा है, but the paper is not charged. लेकिन जो आपका बिट्स ऑफ पेपर है ना वो तो चार्ज नहीं है, लेकिन फिर क्यों वो अट्रैक्ट हो रहा है कोम से?
है ना। When what then explains the attractive force, तो कौन सी ऐसी फिनोमिना है जो कि उस अट्रैक्टिव फोर्स को एक्सप्लेन करती है, जबकि आपका जो बिट्स ऑफ पेपर है वो तो अनचार्ज्ड है बट आपकी कोम चार्ज्ड है, तब भी पेपर अट्रैक्ट हो रहा है उससे, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो taking clue from the preceding, यानी कि जो अभी हमने पढ़ा वहाँ से अपने, अ, ऑब्जर्वेशंस को लेते हुए आगे बढ़ते हैं discussion. The charged comb polarizes the piece of paper. तो चार्ज्ड कोम क्या करता है एक्चुअली में पीस ऑफ पेपर को पोलराइज कर देता है, यानी कि वो एक तरीके का बिट्स ऑफ पेपर के अंदर नेट dipole मोमेंट को इंड्यूस कर देता है, है ना, in the direction of field. भाई जब वो आपका कोम चार्ज हो गया तो उसकी वजह से electric field प्रोड्यूस हुई। अब electric field जैसे ही प्रोड्यूस हुई तो आपका जिस जिस भी मटेरियल में एक dipole मोमेंट नहीं था तो उसके अंदर वो जैसे ही वो electric field के इन्फ्लुएंस में आया उसके अंदर dipole मोमेंट आ गया, तो बिट्स ऑफ पेपर आपका क्या हो गया, उसके अंदर एक dipole मोमेंट आ गया। Further the electric field due to the comb is not uniform. भाई यूनिफॉर्म तो नहीं होगी ना electric field जो कोम में रियल लाइफ में अगर हम देखेंगे तो भाई यूनिफॉर्म तो हमें तो हम आइडियल में कंसीडर करके पढ़ते हैं उस चीज़ को, बट एक्चुअली में तो नॉन यूनिफॉर्मिटी तो रहेगी ही। तो this non uniformity of the field makes a dipole to experience a net force on it. तो इसी के कारण तो उस dipole पे यानी कि जो बिट्स ऑफ पेपर है उस पर एक नेट फोर्स लगता है, और नेट फोर्स की वजह से क्या होता है वो इजीली अट्रैक्ट हो जाती है किसकी तरफ, कोम की तरफ। तो this is the reason why bits of paper is been attracted to the comb. तो अगर क्वेश्चन पूछता है ना why bits of paper has been attracted to the comb since it is also not charge as you know, तो आप ये पूरा का पूरा पैराग्राफ एक्सप्लेन कर दोगे वहाँ पे, आपको कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन में मार्क्स फुल मिल जाएगा। तो बोर्ड में ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, तो आप लोग उस चीज़ के लिए मेंटली प्रिपेयर रहिएगा। चलिए, तो ये तो आपका एक टॉपिक हो गया जिसको कि हम, अ, dipole moment in external, uniform magnetic field और नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में भी क्या सिचुएशन होगी वो भी हमने देख लिया। अब ज़रा देखते हैं ये क्या है, कंटिन्यूअस चार्ज distribution. अच्छा, इसको पढ़ाने से पहले मैं एक, एक चीज़ बताऊँ आपको। देखो बेटा, सिंपल सी चीज़ है, आप भी जानते होगे इस चीज़ को। जो आपकी डॉट पेन होती है ना, dot pen, dot pen actually में अगर बहुत ही छोटे लेवल पे देखोगे तो इस तरीके से चलती है, dot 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 dot, इसीलिए उसको डॉट पेन बोलते हैं हम। Dot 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 इस तरीके से वो चलती है, क्योंकि बॉल पेन होती है वो। तो बॉल जैसे जैसे आपके इंक से टच करती है वो इसके इसके इस तरह के तरीके से, मतलब ये तो मैं बहुत जो समझ लो बहुत ज़्यादा माइक्रोस्कोप से आप देखोगे तब ऐसा दिखेगा, बट क्या होता है हमको, लेकिन हाँ ये तो माइक्रोस्कोप लेवल, माइक्रोस्कोपिक लेवल की बात हो गई, तब तो हमें ये कंटिन्यूअस नहीं दिख रहा ना। देखो कंटिन्यूअस नहीं है, डिस्क्रीट है, छोटे छोटे गैप में पॉइंट्स हैं, छोटे छोटे गैप है पॉइंट्स के बीच में, छोटे छोटे गैप हैं। अच्छा, ये तो माइक्रोस्कोपिक लेवल की बात होगी, लेकिन हम मैक्रोस्कोपिक लेवल पे इसको जब देखते हैं, डॉट पेन से जब हम लिखते हैं तो हमको तो कंटिन्यूअस राइटिंग दिखती है, हमको तो बिल्कुल ऐसा दिखता है जब दूर से देखते हैं तो मैक्रोस्कोपिक लेवल पे अपनी नेकेड आई से जब देखेंगे तो, है ना। तो ये डिफरेंस होता है बेटा कंटिन्यूअस चार्ज distribution में, और मतलब यही कॉन्सेप्ट हमको थोड़ा सा यहाँ पे लगेगा। तो मेरे हिसाब से मुझे ये बेस्ट एग्जांपल लगा आप लोगों को बताने के लिए, ठीक है, डॉट पेन वाला। तो इसको मैंने पहले इसलिए बताया ताकि आप लोग रिलेट करके अब जो आगे हम पढ़ने आ रहे हैं उसको पढ़ो दिमाग में रखते हुए। चलो, So we have so far dealt with the charge uh, configurations involving discrete charges Q1, Q2, dot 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 Qn तक. One reason why we restrict to district discrete charges, discrete मतलब कि अलग-अलग charges, is that the mathematical treatment is simpler. अलग-अलग पढ़ने का मतलब यही है कि मैथमेटिकल तरीके से उसका जो कैलकुलेशन होता है वो सिंपलर हो जाता है हमारे लिए फिजिक्स में, क्योंकि कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। And it does not involve the calculus, और ये कैलकुलस भी नहीं इन्वॉल्व करता, इसीलिए हम डिस्क्रीट चार्जेस के बारे में अलग-अलग कैलकुलेट करके सम करते हैं। जैसे डिस्क्रीट चार्जेस का हमने ट्रीटमेंट किया था वहाँ पर आपको याद होगा, सुपर पोजिशन प्रिंसिपल में अलग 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 निकाल के उसको ऐड किया था। There was no integration and differentiation in it, है ना। बट अभी यहाँ पे ना वो चीज़ भी आएँगी, कैसे आएँगी देखते हो, देखते रहो, आएँगी धीरे धीरे। However, however, it is impractical to work in terms of discrete charges and we need to work with the continuous charge distribution. Obvious सी बात है ना भाई, बड़ी, अगर बड़े पैमाने पे आप काम करोगे, बड़े चीज़ों का कैलकुलेशन करोगे, तो एक एक चार्ज का कैलकुलेट करने बैठोगे तो कितना ज़्यादा इनकन्वीनियंट हो जाएगा आपके लिए। तो उसको ना करना पड़े, हमने यहाँ पे नया कॉन्सेप्ट पढ़ा, मतलब साइंटिस्ट ने पहले जो इनकी स्टडी करी थी फैराडे वगैरह ने, नया कॉन्सेप्ट बनाया, the concept of continuous charge distribution. ठीक है, इसमें क्या है उसको देखते हैं थोड़ा सा। तो we need to work with the continuous charge distribution. For example, on the surface of a charge conductor, it is impractical to specify the charge distribution in terms of the location of the microscopic charge constituent. मतलब चार्ज कंस्टिट्यूएंट कहाँ कहाँ है उसको लोकेट कर करके कैलकुलेट करना, उस पर कितना चार्ज है, इट इज़ वेरी इनकन्वीनियंट, है ना। तो उसी के लिए it is more feasible to consider an area element. अगर हम वहाँ पे एक पर्टिकुलर एरिया एलिमेंट को ले लें और उसमें कितना चार्ज है उसको कैलकुलेट करके उसको इंटीग्रेट कर दें, ठीक है, एरिया एलिमेंट छोटा सा लिया फिर उसको इंटीग्रेट कर दिया, that is what, uh, continuous charge distribution means. छोटा सा चीज़ लेकर उसको इंटीग्रेट करके बड़ी सी चीज़ बना देना। इंटीग्रेट मतलब छोटे छोटे पार्ट्स को जोड़ करके बड़ा करना, मैंने पहले ही बताया था फिजिकल मीनिंग ऑफ इंटीग्रेशन, है ना, इट इज़ समेशन बेसिकली। तो it is more feasible to consider, uh, आपका अगर हम बात करें छोटा सा एक element on the surface of the conductor which is very small on the macroscopic level. अगर मैक्रोस्कोपिक लेवल की बात करें तो बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा छोटा है, but big enough to include very large number of electrons. लेकिन इतना बड़ा है वो, इतना बड़ा एलिमेंट हम लेंगे जिसमें कि कई सारे इलेक्ट्रॉन्स एक बार में आ सकते हैं, ठीक है। तो ये कंडीशन है। And specify the charge delta Q on that element, we then define the surface charge density. और उस पर्टिकुलर एरिया जो हमने कंसिडर किया उसमें कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, उस पर कितना चार्ज है वो हमने डेल्टा क्यू ले लिया है उस एलिमेंट पे। When then we then define a surface charge density sigma at the area element by sigma is equal to delta Q upon delta S. So this sigma, इसी सिग्मा को हम बोलते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है surface charge density, surface charge density sigma. Is it clear?
चलो बेटा, ये तो क्लियर हो गया ना आप लोगों को। अब ये तो सरफेस चार्ज डेंसिटी की बात होगी, अगर हमारे पास पर्टिकुलर एरिया है तो हमने एक सरफेस चार्ज डेंसिटी बना ली। आगे we can do this at different points of the conductor, ये हम different point of the conductor पे कर सकते हैं, and thus arrive at a continuous function sigma called the surface charge density. The surface charge density sigma so defined ignores the quantization of charge. ठीक है, ये क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज को उस समय पे इग्नोर करता है ये कॉन्सेप्ट। ठीक है, and discontinuity in charge distribution at the microscopic level. Obvious ही बात है, अगर हम, अ, माइक्रोस्कोपिक लेवल की बात करेंगे तो ये डिसकंटिन्यूटी तो शो करेगा ही, तो उसको हम कंटिन्यूअस चार्ज distribution बोल रहे हैं, because, because when we are talking about macroscopic level, तो उसके केस में हमारी जो वही वाला कॉन्सेप्ट मैंने बताया था ना, डॉट पेन वाला, वो हमारा कंटिन्यूअस की तरह एक्ट करता है। तो यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट लगेगा। माइक्रोस्कोपिक लेवल के ये डिसकंटिन्यूटी शो करेगा। नीचे देख लेते हैं, at microscopic level charge distribution is discontinuous because they are discrete charges separated by intervening space, है ना, छोटे छोटे स्पेस से ऐसे सेपरेटेड है जहाँ पे कोई चार्ज भी नहीं है, है ना। अगर बहुत ही माइक्रोस्कोपिक लेवल की बात करें, बट हम तो माइक्रोस्कोपिक लेवल की पढ़ाई करने वाले हैं यहाँ पे, इसीलिए हमने कंटिन्यूअस चार्ज distribution पढ़ा। ठीक है, तो माइक्रोस्कोपिक लेवल की पढ़ाई करेंगे तब तो हम कंटिन्यूअस चार्ज distribution की बात नहीं करेंगे, तब तो डिस्क्रीट तरीके से कैलकुलेट हो जाएगा। बट जब माइक्रोस्कोपिक की बात करेंगे, मतलब बड़े पैमाने की बात करेंगे, तब तो हमको कंटिन्यूअस चार्ज distribution लेना ही पड़ेगा, है ना। So now sigma represents macroscopic level charge density, microscopic surface charge density, which in a sense is a smoothed out average of the macroscopic, microscopic charge density. मतलब जितने भी टोटल चार्ज थे उनका ये एक एवरेज बन जाता है over an area element delta S, which as said before is large microscopically but small macroscopically. The unit is, अब क्या हो जाएगा यूनिट भाई, सिंपल सी चीज़ आप तो जानते ही हो, कूलम। भाई सिग्मा जो delta Q upon delta S है ना, डेल्टा क्यू का यूनिट कूलम और डेल्टा एस का is metre square. भाई एरिया एलिमेंट है ना, तो एरिया का यूनिट मीटर स्क्वायर, तो coulomb per metre square is the SI unit for this. Similarly considerations apply for the line charge also. ये तो चलो एरिया की हमने बात कर ली, इसी तरीके से हम लाइन चार्ज डेंसिटी भी, अ, डिफाइन करते हैं। ठीक है, तो line charge distribution and a volume charge distribution. तो लाइन चार्ज distribution को हम लैम्डा से डिनोट करते हैं, जो कि ये है delta Q upon delta L, where L is the small length element, delta S was the small area element, and अगर हम वॉल्यूम की बात कर लेंगे तो delta V will be small volumetric element, बहुत ही छोटा एक वॉल्यूम वाला एलिमेंट हो जाएगा। Now where delta L is the small line element of the wire on a micro macroscopic scale that, however, includes a large number of microscopic charge constituents, है ना। इसको एक बार रीड करोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा ये सारी चीज़ें। हम क्वेश्चंस में इसको यूज़ करते हैं, वो जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कॉन्सेप्ट पहले पढ़ लेंगे, फिर क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे ना, उसमें चीज़ें क्लियर हो जाएँगी। ठीक है, now And delta Q is the charge contained in that line element. The units of for lambda are coulomb per meter. तो सबकी यूनिट अलग अलग है बेटा। जैसे देखो एरिया था तो मीटर स्क्वायर हो गया, कूलम पर मीटर स्क्वायर। अभी लेंथ एलिमेंट है ना तो कूलम पर मीटर हो गया। अभी जब आपका वॉल्यूम आएगा तो कूलम पर मीटर क्यूब हो जाएगा। तो लैम्डा की यूनिट कुछ और है, सिग्मा की यूनिट कुछ और है, और आप लोग बहुत ही अच्छे हो, डायमेंशंस भी निकाल सकते हो, तो प्यार से इसका डायमेंशन भी आप लोग निकाल लीजिएगा, अपने कॉपीज़ में लिख लीजिएगा। नोट्स वगैरह तो आपको बनाना ही है, और एन सी ई आर टी से ही कोशिश करिएगा अपने नोट्स वगैरह को मेंटेन करिएगा। नाउ ये तो चलो फिर वॉल्यूम का भी सिमिलरली वही है, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी भी कुछ ऐसा ही है। The volume charge density sometimes also called the charge density, इसको हम सिर्फ चार्ज डेंसिटी भी बोलते हैं। It is defined as a similar manner where delta Q is the charge included in a macroscopically small volume element delta V that includes a large number of microscopic charged constituents. The units for the units for, uh, ये, uh, रो, इसको हम रो बोलते हैं। This is, ये सिंबल का नाम है रो। रो का जो ये है इसका यूनिट होता है coulomb per metre cube. Is it clear? तो ये क्लियर हो गया, इसको रब करते हैं और आगे बढ़ते हैं। ओके, सो इसी तरीके से आपका, अ, यहाँ पर कंटिन्यूअस चार्ज distribution हो जाता है। So the notion of continuous charge distribution is similar to that we adopt for continuous mass distribution in mechanics. तो मैकेनिक्स में भी इस तरीके से हम यूज़ करते थे कंटिन्यूअस मास distribution, मतलब छोटे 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 छोटे, मतलब बड़े मास को हम छोटे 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 मास में, अ, तोड़ देते थे, वो रोटेशनल मैकेनिक्स में हम करते थे। तो यहाँ पे भी वही चीज़ यूज़ है। फ़िलहाल जो वहाँ कॉन्सेप्ट यूज़ हुआ था, यहाँ कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखा दिया अभी। So when we refer to, when we refer to the density of a liquid, we are referring to its macroscopic density. ठीक है, अगर हम डेंसिटी ऑफ the liquid को रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं, उसकी बात कर रहे हैं, तो एक्चुअली में हम बात करना चाह रहे हैं उसके मैक्रोस्कोपिक डेंसिटी की, जो हमें मैक्रोस्कोपिकली दिखती है उसकी density. We regard it as a continuous fluid, है ना, and ignore its discrete molecular constitution. Obvious सी बात है, लिक्विड की अगर हम बात करते हैं उसको हम कंटिन्यूअस ही मानते हैं ना माइक्रोस्कोपिक लेवल पे। भाई माइक्रोस्कोपिक लेवल पे भले ही वो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स में होगा, मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से अटैच्ड होंगे, इंटरैक्ट होंगे, बट मैक्रोस्कोपिक लेवल पे तो हमको वो कंटिन्यूअस ही दिख रहा है, तो हम उसको कंटिन्यूअस, अ, distribution मानते हैं। The field due to continuous charge distribution can be obtained in much the same way for a system of discrete charges. यानी कि पहले जित भी आपने पढ़ते आए हैं electric field due to a charge, वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी लगता है बेटा, कुछ अलग नहीं है। Suppose a continuous charge distribution in a space has a charge density rho, अगर choose any convenient origin O, ठीक है, and let the position vector of any point in the charge distribution be R, ठीक है। अगर आर है आपका उसका, अ, पोजीशन वेक्टर। तो बोल्ड से जो लिखा होता है वो वेक्टर होता है, इस चीज़ का ध्यान रखना। So the charge density rho may vary from point to point. Obviously बात है, वो चार्ज डेंसिटी पॉइंट से पॉइंट टू वेरी कर सकती है, जैसे कि चार्ज करता है। तो it is a function of R, क्योंकि ये फंक्शन ऑफ आर है तो divide the charge distribution into small volume elements of size delta V. तो इस चार्ज distribution को डिवाइड करके डेल्टा we, छोटे-छोटे डेल्टा we में हमने कर रखा है। So the charge in a volume element delta V हो जाएगा रो इंटू डेल्टा we, ठीक है। उस पूरे छोटे से वॉल्यूम में जो भी चार्ज की डेंसिटी है उससे हमने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो हमें चार्ज पता चल गया। देखो बेसिकली क्या था आपका भाई, volume charge density was what, volume charge density आपकी रो जो थी वो आपकी थी डेल्टा क्यू अपॉन में डेल्टा we, यही था। तो अगर आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दोगे, मतलब रो इंटू डेल्टा we कर दोगे, तो आपके पास क्या आ जाएगा, चार्ज आ जाएगा। उतने वॉल्यूम में कितना चार्ज है, तो यहाँ पे वही चीज़ तो लिखा है, रो इंटू डेल्टा we. देखो रो इंटू डेल्टा we वही चीज़ है। तो बेटा थोड़ा सा वर्ड्स में ना कॉम्प्लिकेट कर देता है, बट मैथमेटिकली आप देखोगे ना तो बहुत ही सिंपल चीज़ लिखी हुई है वहाँ पे। बिल्कुल एल्जेब्रा भी अगर थोड़ी बहुत भी आती है तो इस चीज़ को आप समझ सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ से हम इलेक्ट-, कूलम्स लॉ के अकॉर्डिंग electric field का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, then delta E is equal to one upon four pi epsilon naught. भाई चार्ज के जगह हम क्या रख देंगे, rho into delta V upon में आर स्क्वायर, और वहाँ पे आर कैप उसकी डायरेक्शन। Is it clear? वैसे ही आगे चल के सारे के लिए यही होता है, where R dash is the distance between the charge element and point P, जहाँ पे हमको निकालना था electric field, and R cap, R cap, R dash cap is the unit vector in the direction from charge to element P, मतलब चार्ज से लेकर के एलिमेंट पी के डायरेक्शन को ये R cap, R dash cap represent कर रहा है। So by the superposition principle the total electric field due to a charge distribution is obtained by summing over electric fields due to different volume elements. Different volume elements मतलब हमने डिफरेंट डिफरेंट वॉल्यूम एलिमेंट्स में तोड़ा था ना, तो एक के लिए तो हमने निकाल लिया, जितने अलग-अलग हैं वॉल्यूम एलिमेंट्स सबको हम सम कर देंगे टोटल का, तो हमें पूरे के पूरे सिस्टम के वजह से कितना electric field है वो आ जाएगा। तो ये फ़ायदा होता है कंटिन्यूअस चार्ज distribution को पढ़ने का, कि पूरे सिस्टम के वजह से कितना आपका फील्ड आएगा वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं ईजिली। Is it clear बच्चों? तो बहुत ही सिंपल चीज़ है, तो इसको आप मेरे को पढ़ लीजिएगा, नहीं क्लियर होगा फिर मेरे से पूछ लेना, ठीक है। फिर उसके बाद आता है आपका गॉस लॉ। तो गॉस लॉ की कहानी नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे, फिलहाल के लिए अभी इतना आप समझिए, क्योंकि कंटिन्यूअस चार्ज distribution का हमको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इसमें लगाना पड़ेगा। तो यहाँ तक आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए, एक बार पढ़ लीजिएगा अच्छे से, तो सब कुछ जब क्लियर हो जाएगा उसके बाद आज हमने क्या क्या पढ़ा इस, इस वीडियो में, dipole in a uniform external electric field and continuous charge distribution. ठीक है, देखो एनसीईआरटी पढ़ने से, लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी पढ़ने से आपके दो फ़ायदे होते हैं। एक तो आपके कॉम्पिटिटिव की तैयारी होती है, चाहे वो जेई मेंस की, जेई का मेंस का एग्ज़ाम हो, चाहे वो नीट का एग्ज़ाम हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, और बोर्ड के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही। तो एनसीईआरटी पढ़ोगे तो तीन का फ़ायदा मिलेगा आपको। बाकी क्वेश्चंस वगैरह को आप एनसीईआरटी के क्वेश्चंस तो सॉल्व करिए ही करिए, साथ में अपने रेफरेंस बुक के भी क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। Is it clear? जितना क्वेश्चंस करेंगे उतनी प्रैक्टिस होगी। चलो फिर आ, इस क्लास के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Is it clear? Okay then take care, ख्याल रखिए अपना इस टाइम पे। और फ़िलहाल तो आपको घर से बाहर निकलना होता नहीं होगा, तो अपनी फैमिली का ध्यान रखिए, आप लोग तो सीख होंगे ही होंगे, और अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने की कोशिश करिए, ठीक है। चलिए।